नमस्कार, मैं हो ससी, आए जर्खन की टोप 25 परमुख खबर जानते हैं नमस्कार, मैं हो ससी, आए जर्खन की टोप 25 परमुख खबर जानते हैं यसी त्यागी ने अगनी वीर्योजना को लेकर कहा है कि अगनी वीर्योजना को लेकर मत दाता नराज हैं हमारी पार्टी चाहती है कि जिन कम्यों पर जनता ने सवाल उठाए हैं उन पर विस्तार से चर्चा की जाए और उन्हें दूर किया जाए जैराम महतो का पहला रियेक्शन हार नहीं मानूंगा लोग सभा चुनावे के परणाम आ चुके हैं इस दोरान कई लोग सभा सीटों की चर्चा देश भर में हो रही है इसमें एक जहारखन के गिरी डी भी सामिल है यहाँ एक नेदलिये युवा परत्यासी जैराम महतों ने जे एमेम और आईसू दोनों को चिंतन करने पर मजबूर कर दिया है बताद जैराम महतों ने 3,40,000 से ज्यादा वोट लाया है हलाकि जैराम महतों इस सीट से चुनाव हार गए है लेकिन अपनी चाप भी छोड़ गाए इसी बीच जैराम महतों का पहला रियेक्शन सामने आया है उन्होंने सोसल मीडिया पर एक कविता सेयर की है क्या हार में क्या जीत में किंचित नहीं भायवीत में संगर्स पत पर जो मिले यह भी सही वह भी सही वर्दान मांगूंगा नहीं हो कुछ पर हार मानूंगा नहीं जारखन में नगर निकाय चुनाओ की तैयरी तेज जुलाई तक पूरा हो जाएगा ट्रिपल टेस्ट का काम लोक सभा चुनाव संपन होने के बाद अब ज्यार्खन में नगर निकाय चुनाव की त्यारी सुरू हो गई है जनकारी के मुताबिक इस दिशा में जल्द ही काम सुरू हो जाएगा हलाकि अचार संहीता होने के कारण अब तक इस दिशा में काम सुरू नहीं हो पाया था लेकिन अब इस दिशा में काम सुरू हो जाएगा बतादे कि जार्खन सरकार ने ट्रिपल टेस्ट करा कर ओवी सीवर को आरक्षन देते भी नगर निकाय चुनाव कराने का फासले किया है ट्रिपल टेस्ट की जिमेदारी सरकार ने पिछ़डा आयोग को सौपी है आयोग ने पहले ही मद्य पर देश जाकर सरवे कर चुकी है आयोग जल्द ही सरकार के पास जाकर इसे समधित रिपोर्ट सौप देगी हाई कोट ने भी नगर निकाय चुनाव कराने को लेकर सरकार को निर्देश देश चुका है बतादे ट्रिपल टेस्ट की परकिर्या जुलाई तक पूरी होने की उमीद है इसके बाद सरकार एताय करेगी की चुनाव कब होगा ज्यारखन के 16 जिलो में 10 जून तक हीट वेव की चेतावनी ज्यारखन के कम से कम 16 जिलो में 10 जून तक लूट चलेगी भारत मौसम विज्यान विभाग के रांची थित मौसम केंद्र ने विरस्पत्तिवार को हीट वेव का एलो अलर जारी किया है मौसम केंद्र के परमुक अभिसेक आनन ने कहा है कि सुक्रवाद 7 जून से 10 जून के भी जारकन के अधिकतर जीलो में लू का परकोप दिखा जाएगा जारकन के उत्तर पच्मी मद्ध दक्षिनी तथा उस सटे उत्तर पूर्वी भागों में कहीं हीट वेव की सीती देखी जाएगी हलाकि इसी दिन दक्षिनी और मद्ध भागों में कुछ जगों पत्ते जावाओ के साथ वजरपात होने की भी असंका है मौसम केंद्र के परमुक के मुताबिक आठ से दस जुन तक राजी के उत्तर पच्मी मद्ध दक्षिनी और उस सटे उत्तर पूर्वी भागों में कुछ जगों पर लूच लेगी बाबुलाल मरांडी का हेमंत सुरेन पर पलटवार कहा जेल का खेल सुरू करने वाले खुद सिकार हो गए भाजबा के परदेश अध्यक्ष बाबुलाल मरांडी ने जेलों में कैदियों की बदतर और चिंता-जनक इस्थिती संबंधी बयान के लिए पूर्व मुक मंतरी हमंशुरेन पर पलटवार किया है बाबुलाल ने कहा है कि जेल में बंद पुरमुक मंतरी हमांसुरे ने सत्ता कहंकार में सहेकडो निर्दोसों को जेल में डाला तब उन्हें न तो मनवा अधिकार का ख्याल आया न जेल के अंदर के बत्तर हालात का बाबुलार मरांडी ने गुरुवार को सोसल मीडिया एक्स पर इस आजसे का ब्यान साजा करते हुए कहा कि लोगों को उठा कर जेल में डालने की हेमंद की बडित्त मन्ना थी इस वर का नयाय देखिए कि जिस जेल के खेल को उन्होंने सुरू किया अपने कुकर्मों के करनवा भी उसी का सिकार होगा है जारखन में सुहागिन महिलाओं ने अखंड सो भागे के लिए रखा वट सावित्री वरत राजधानी राची सहित राजे के सभी हिसो में गुरुवार को वट सावित्री का पर्वधुमधाम से मनाया गया सुहागिन महिलाओं सुबह में अर्षनान करने के बाद वर्ट विरिक्स के नीचे एकत्रित हुए और विदी विधान से पुजा कर कच्चे धागे को पेर में बासेते हुए अखंड सो भागे के लिए अपने पती के दिरिखायू होने की कामना की है बताद रांची के पहाडी मंदीर सहीत बिभीन मंदीरों में भी सुहागिन महिलाओं ने पुजा अचना कर वर्ट सावित्री की कथा सुनी इस दोरान दान पुने देकर अखंड सो भागे कामना की गई महिलाओं ने एक दूसरे को सिंदूर लगा कर और बड़ों के पैर शुकर असिरवाद लिया है जारखंड में 33,000 सिख्षकों की नियुक्ती परकिरिया इसी मा आदिवासी बहुल जारखंड के प्रात्मिक इसकूलों में जनजातिय और आस्थानिय भासा में पढ़ाई जल्द सुरू कराई जाएगी इसके लिए मुख्य मंत्री चमपाई सुरेन के निर्देश परिस्कूली सिख्षावी भाग 13,000 सिख्षकों की भरती परकिरिया इसी मा शुरू करने के त्यारी में जुट गया है राजे में 34,847 प्रात्मिक बिद्याले हैं सभी बिद्यालियों में जन जाती है और अस्थानिय भासा की पढ़ाई के लिए घंटी अधारित सिख्षक रखे जाएंगे प्राती घंटे करीब 200 रुपे का भुक्तान किया जाएगा मुख्य मंत्री चमपाई सुरेन के आने के बाद वे अपने आवास पर नहीं वालिक सिदे प्रोजेक्ट भवन पहुचेंगे और सरकार के कारयों को फास्ट रेक पर लेकर आएंगे सुत्रों के अनुसार कई नई योजनावों को चमपाई सरकार अगले 3-4 माह में धरातल पर उतारेगी राजे की भासाव संस्कृति को संरक्षित करने पर राज सरकार का जोर है पुर्वी सिम्भूम के चाकुलिया में पहुचा 40-50 हाथियों का जोर पुर्वी सिम्भूम के चाकुलिया में राजाबासा, जमुआ, माचडिहा, साम घाटी, मौर बेड़ा समेत कई गाओं में दसत का महल है बता दे ग्रामिनों ने बताया है कि साम होता है यहांतियों का जूड जंगल से निकल कर गाओं में परवेश कर रहा है जंगल और खेत में हाथियों को भोजन नहीं मिलने की वज़ा से हाथी भोजन की तलास में गाओं में आ रहे हैं छेतर के लोगों ने बिजली भी भाग से आगरा किया है कि रात में राजाबासा से सटे गाओं में बिजली की कटवती ना करे रात में घर के बाहर भीली का बल्ब जलने से हाथी घरों तक आने से कतराते हाई लातेहर के चंदवा में जामुमो नेता के भाई का सव मिला जारखन में लोक सभा चुनाव खत्म होने के बाद जारखन मुक्ति मोर्चा के एक नेता के भाई का सव बरामत हुआ है स्वाव एक पूल के नीचे नगन अवस्था में मिला है पूलिस मामले की जाच में जूटी है बताद लातेहर जीला के चंदवा थना चेतर में एनच 75 रिथीत सीकनी कोल पर योईना से रिचु घुटा जाने वाले पत पर केंदुआ ही गाओं के समीप और अंगा नदी पर बने पूल के नीचे से विरस्पतिवार को सुबह में एक युवा का सो मिलने से संसनी फैल गई अबुआ अवास के लाभुक से 8000 रिस्वत लेते मुखिया गिरफतार जारखन सरकार के अबुआ अवास विजना के लाभुक से रिस्वत ले रहे एक मुखिया को एंटी करेप्सन ब्यूरो की टीम ने गिरफतार किया है गिरिडी जीले में बड़ी करवाई करते हुए ACB ने मुखिया को रंगे हाथे धर दबोचा है मुखिया की गिरफतारी के बाद इलाके में तरह तरह की चर्चा हो रही है जनकारी के नुसार चर्घरा पंचायत के मुखिया महावीर दास ने परखन के सिमरा टन गाउं की रहने वाली मुन्नी देवी से अबुआ अवास विजना कलाब दिना ले के नाम पर दस एरुपे रिस्वत की मांगी थी रिस्वत की रासी नहीं दे पाने के कारण मुन्नी देवी का अबुआ अवास विजना पास नहीं हो रहा था जनता के आसिरवाद से ज्हारखन में बनानी है मजबूत सरकार बाबुलाल मरांडी परदेश भाजपा ने गुर्वार को हर्मू रोडी स्थीत कावे परिसर में नौ निर्वाची सांसुदों के लिए स्वागत वा अभिनांदन समारों का आयोजन किया परदेश अध्यक्स भाबुलाल मरांडी ने कहा है कि जनता के आसिरवाद से परधान मतिनायन मोधी के नतियुत में देश में तीसरी बार मोधी सरकार का संकल पूरा हुआ है या उपस ठिति एतिहासिक है जानता ने मोधी सरकार की नीतियों और कारकरमों पर अपनी मोहर लगाकर आत्मनीरभर भारत बिक्सित भारत बनाने का जनदेश दिया है जानता के असिर्वात से जारकर में भी मजबूत सरकार बनानी है बोकारो इस्टील पलांट में एक भी मैदूर की छटनी नहीं होने देंगे धुलू महतो धनबाद लोक सभा के नौ निर्वाची सांसर धुलू महतो चुनाव जितने के बाद पहली बार गुरुवार को बोकारो पहुंचे यहां उन्होंने सुबह में बोकारो इस्टील पलांट के गेट पर पहुंचकर ड्यूटी जा रहे हैं मैदूर से मुलकात की और चुनाव में समर्थन देने के लिए अभार जताया इसके बाद दिल्ली के लिए रवाना होगा है धूलू ने कहा है कि उन्हें बी एसल के मैदूरों की समस्याओ की जनकारी है ठेका मैदूरों के सोसन से भी अवगत हूं ठेका मैदूरों की मेडिकल जाज पर कहा है कि यदि यह जाज मैदूरों को स्वास्त रखने के लिए ख्याल से हो रही है तो स्वागत है लेकिन यदि छटनी की साजिस है तो प्रवंधन कान खोल कर सुन ले एक भी मैदूर की छटनी नहीं होने दूंगा ठेका मैदूरों के साथ भेद भाव वा प्रतारना बरदास नहीं की जाएगी मुख्य मंत्री से मिले बिधायक इर्फान अंसारी समिक्षा रिपोर्ट सौपी जाम चला बिधायक ने चमपाई को जीत की बधाय दी है उन्होंने कहा है कि आपके नहींतित में जार्खन में पहली बार महागण मंदन ने पांच सीटों पर जीत धर्च की है यह जीत आम जनता की जीत है और यह सही माइने में एक बड़ा राइनितिक संकेत है लापरवाही बरतने वाले पुलिस पदा अधिकारियों पर होगी करवाई डीजीपी जार्खन के डीजीपी अजय कुमार सिंग ने गुरु और को पुलिस मुखेले में मादक पदार्थ की तसकरी की रोक थाम के लिए राजे के अला अधिकारियों के साथ समिक्छा बैठक की है जिसमें डीपी ने मादक पदार्थों की तसकरी पर रोक लगाने के लिए कारग साक्षियों को ससमय नियाला में उपस्थित करने का भी निदेश दिया है समिक्छा में स्कूल एवं कॉलेज के चात्र एवं युवाओ पर इसके दुस्प्रभाव के रोकने के लिए स्कूल कॉलेज के आसपास के दुकानों पनय रखने को कहा है लुहर दग्गा में सिपाही ने एसाई को मारी गोली एसपी कोठी के बगल में किराये के माकान में रहने वाले सिपाही अनन्त सिंग मुंडा ने बुद्धवार रात नौ बजे अपने साथ रहने वाले जमादाद धर्मेंदर सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी है वरदात के बाद अनन्त लागातार अपनी इंसास राइफल से फाइरिंग कर रहा है रात करीब 11 बज़े अनन्त की पतनी भी घटनास थल के पास पहुंची और पती के मुबाइल फोन पर कॉल कर उसे समझाना चाहा लेकिन उसने फोन रिसीव नहीं किया वहीं दूसरी ओर एस पी हारिस बिन जामा समयत कई अधिकारी घटनास थल के पास पहुंच चुके लेकिन कोई उसके पास जाने की हिमत नहीं कर रहा हलाकि 12 घंटे की कड़ी मकसद के बाद आरोपी सीपाही को घर से बाहर निकाल के गिरफतार कर लिया गया इधार एस आई के परिजनों में जबरजस्त आकरोश देखने को मिल रहा है देह ब्यापार के मामले में नाया खुला सा बांगला देश से जुड़ रहतार रांची के बरियातू थाने के पुलिस ने बुद्धवार को बांगला देश की रहने वाली तीन यूतियों को सेक्स रैकेट में सनलिप्त रहने के आरोपी गिरफतार कर जेल भेजा है पुलिस को तीन अने यूतियों की तलास है जो रांची में ही किसी अने ठीकाने परशिप कर रही है बता दे बरियातु थानेदार सुरेश मंडल ने बताया है कि छो यूतिया एक साथ बंगलादेश बॉर्डर का तार काट कर जरकन में परवेश करने के बाद नीजी वाहन से रांची पहुँची है इन में से तिन यूतियों को बरियातु थाना चेतर इस्थीत हिल वियो रोड में इस्थीत होटल बाली रिसोर्ट में रखा गया था बे मौसम बारिस से गर्मा धान की फसल को नुकसान बे मौसम बारिस के कारण यहां गर्मा धान को काफी नुकसान पहुँचा है बिते मंगलवार को हुए तेज आंधी पानी के कारण गर्मा धान जड़ कर खेत में गिर गए बहुत से किसानों ने गर्मा धान की फसल को काट कर खेत में ही रखा था वहीं कई किसानों की पकी धान की फसल खेत में ही खड़ी थी अचानक जम कर हुई बारिस से धान की बाली खेत में ही धह कर गिर गई गुरुवार को बुरुडी गाउं के दरजनों किसान अपने अपने धान को खेत से समिट कर मेल के उपरी हिसा में रख रहे थे इस समध में किसान कार्तिक भुया ने बताया है कि पहले धान की फ़सल पानी के अभाव में सुख रहे थे किसी तरह डेम से पानी लेकर सिचाई की और फ़सल को तयार किया जब फ़सल काट कर खेत में रखी तो अचानक बारिस आ गए साहब गंज एस्टेशन चोक मंदीर से बजरंग वाली का मुकुट चोरी साहब गंज रेलवे एस्टेशन चोक इस्थी जी आरपी मंदीर में चोरों ने बजरंग वाली का चान्दी का मुकुट चोरी कर लिया है मंदीर के पुजारी पंकज मीशा ने बताया है कि उन्होंने रोज की तरह गुरु आर्ग सुबा करीब चार बच कर पंदरा मेट पर मंदीर का पट खोल कर साप सफाई की है जिसके बाद सुबा पांच बजा असनान के लिए चले गए कुआ पर जब नहाने पहुँचे तो देखा कि मंदीर के बाहर किसी का चपल रखा हुए है इतने में बुलू रंग की हाप पैंट वा गुलाबी रंग का टी सर्ट पहने एक युग मंदीर से निकल कर पूरव की तरफ जाता दिखा वह असनान कर जब मंदीर पहुँचे तो बजरंग बली का दस भार का चांदी का मकुट गायब था सुचना मिलते ही नागर थाने के इंस्पेक्टर अमित गुपता दलबल के साथ मंदीर पहुँचे और जाच परताल की है विधूत वरण महतों को मिल सकती है मंत्री मंडल में जगा जम सेथ पूरशीट से निर्वाची सांसत विधूत वरण महतों को मोदी मंत्री मंडल में जगा मिल सकती है इसे लेकर भाजपा नेताओ और करकाताओ के भी चर्चा सुरू हो गई है बिदूत वर्ण महतुने लगातार तिसरी बार जीत हासिल कर इतिहास रचा है इसे लेकर यहां के भाजपा नेताओकर का ताओक नजर पार्टी के केंदरे नितित पार्टी की है कहा जा रहा है कि अगले दो दीनों में इसके संकेत मिलने लगेंगे कि किसे मंत्री मंडल में जगा मिल रही है लगातार तीसरी बार केंद्रे में सरकार बनने जा रहे मोधी सरकार को मंत्री मंडल के लिए NDA में सामिल अने दलो का भी ध्यान रखना होगा आदिवासी संगठनों ने कोतवाली थाना घेरा पुरानी रांची में बीती रात हुए गोली कांड के बिरोध में विभीन आदिवासी संगठनों के लोगों ने गुरुवार को कोतवाली थाना का घेराव किया इस दोरान आदिवासी संगटों ने गोली चलाने वाले जमीन दलाल को जल्द से जल्द गिरफतार करने की मांग की है थाना घेर ने आये लोगों ने कोतवाली थाना हाई हाई पैसा लेकर निर्दोस को गिरफतार करना बंद करोगे नारे भी लगाए है आदिवासी संगाठनों ने आरोपीयो की गिरफतारी नहीं होने पर रांची बंद कराने की भी चेतावनी दी है बतादे समाजी करकरता आकास बेग ने कहा है कि जमीन दलाल महोल खराब करने की कोशिस कर रहे हैं वे खुलियाम आदिवासी समाज के लोगों पर गोली चला रहे हैं जारखन में सवरोजगार के मामले में महिलाओं ने पूर्शो को पचार दिया है सूबे की 88.50 महिलाओं सवरोजगार से जुड़ी है इसमें 90.3 फिजदी महिलाए ग्रामिन चेतर में सोरोजगार जुड़ी है जबकि सहरी चेतर की 55.7 फिजदी महिलाए ही सोरोजगार करती है इसका । खुला सा ज्यारकन सरकार के आकड़े में हुआ है आकड़ों के मुताविक राज्ये में 58.75 पूरुद सरोजगार से जुड़े हैं इसमें ग्रामीन छेतर में रहने वाले 61.45 पूरुद सरोजगार करते हैं जबकि सहरी छेतरों में 45.45 पूरुद सरोजगार से जुड़े हुए हैं एक्स्ट्रीम बार कांड में सबूत पेस नहीं कर पाई पूलीस रांची सिविल कोट से रेडिसन बुलू के सामने एक्स्ट्रीम बार में हुए डीजे हत्यकांड ममल में गिरफतार बार के संचालक सहित अनेको बड़ी रात मिली है दोनों पक्षो को सुनने के बाद आदालत ने बार के संचालक 20 साल, उदाय सिंग, पंकज अगरवाल और रभी कुमार को जामानत की सुविधा परदान कर दी है घाटना 26 माई को रात की हुई थी जिसमें संदीप प्रमानिक उर्फ डीजे सैंडी की मौत हो गई थी जिसके बाद 28 माई को पूलिस ने मार पीट के आरोप में बार के मालिक उदाय संकर सिंग, बार के लीज होल्डर भी साल सहीद 9 को गिरफतार किया था इसके बाद इनकी ओर से अदालत में जमानत याजका दाखिल की गई थी याजका करता के अधिवाक्ता समीर अखवरी ने बताया है कि नाइक दंडा अधिकारी संभू महतों की अदालत में चारों की ओर से दाखिल जमानत याजका पर सुनवाई की गई है सहायक आचारे नियुक्ति पर बड़ी खबर जार्खन के प्रारमभिक बिद्यालेयों में सहायक आचारे के पदो पर होने वाले नियुक्ति में 12,798 में अभिहारतियों ने चोथे पत्र के अंतरगत विशाय का विकल्प नहीं दिया है जार्खन करमचरी चैन आयोग ने विकल्प के लिए अपनी वेब साइट पर लिंक जारी किया था हलाकि निर्धारित समय स्तिमा तक इतने अभिहारतियों ने विकल्प नहीं दिया है अब आयोग ने इन सभी अवियार्थियोक निर्धारित प्रारूप में चौथे पत्रे के विशाय का विकल्प चुन कर 10 जुन तक आयोग में आवेदन देने को कहा है किसी अने माध्यम से प्राप्त आवेदन सभीकार नहीं किया जाएगा आयोग ने कहा है कि 10 जुन तक आवेदन नहीं देने पर आयोग स्वेम विकल्प पर निर्ने लेगा 14 जुन से हजारी बाग में प्रथम जार्खन राज रैंकिंग टेवल टेनिस चेंपियनसीब जार्खन स्टेट टेवल टेनिस एसोसेशन के बैना तलेवा हजारी बाग डिस्ट्रिक टेवल टेनिस एसोसेशन के तत्वधान में 14 जुन तक पहली जार्खन स्टेट रैंकिंग टेवल टेनिस चेंपियनसीब का विजन किया गया बिनोबा भावे विशु बिद्याले और मौलाना अवुल कलाम अजाद इंडोर स्टेडियम हजारी भाग मोहने वाले चेंपियन्शिप में बालक बालिका अंडर 11, 13, 15, 17, 29 और महिलावा पुरू सिंगल के इवेंट होंगे चेंपियन्शिप में भाग लेने की अमतिम 30, 10 जून साम चार बये तक है सभी इवेंट के लिए परवेश सुल्क 200 रूपे अंडर 11, 13, 15 वहीं 300 रूपे अंडर 17, 29 और 500 रूपे सिंगल पूरू स्वा महिला है खिलाडियों और अफिसियल के ठाहरने की बेवास्ता निसूल्क है जारखन में अब चमपाई सुरेन के फोटो वाले बैग में मिलेगा रासन जारखन में गरीबों के घर मुख्य मंत्री चमपाई सुरेन के साथ उन्हें से 32 खतियान समेत राज सरकार के नीतिया और वेनाय रासन के साथ जल्द पहुँचेगी राज के सभी सिरेनियों के करभधारियों को मासिक राजसन और मुख्य मत्री चमपाई सुरेन का फोटो और जारकन सरकार के लोगों लगे जोला में दिया जाएगा इसके लिए पूर्बी सिम्मुम समेत राज के सभी जीलों को 66 लाग से अधिक सरकारी जोला भेजा गया है बता दे राज सरकार के जन संपर्क बीभाग के द्वारत त्यार किये गए जोला में 25 सुरेन सरकार का टाइग लाइन सिलसीला जारी रहेगा अंकित है राज-जमरेश्ट्रीए खाज सुरक चाधिनियम के तहट बनाए गया पूर्य बावन लाग सत्रह है चाVEN चास रशप्र योज ग्रीन राशन करद्रधारियोग के अलावां के तब के बनाए गया है 5,12,536 ग्रीन राशन कारधार्यों को इसी माज से उक्त जोला में ही राशन देने कादेश दिया गया है धन्यवाद